इस दुनिया में मचलियों की 28,000 प्रजातियां मुझूद हैं जिनमें से कुछ मचलियों की प्रजातियां प्यारी और पालतू होती हैं और कुछ तो काफी ज़्यादा खतरनाक होती हैं तो आईए दोस्तों आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में आज की इस वीडियो में आप जनोगे दुनिया के 5 सबसे खतनाक और जानलेवा मचलियों के बारे में दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है किरपय अगर के सबस्क्राइब करके अपना सपोर्ट जरूर दे अगर आप चैनल को सबस्क्राइब करते हो तभी दोस्तों आगे कि आप अच्छी अच्छी वीडियो देख पाओगे चलिए श्टार्ट अगर इनके दातों में आपका शरीर आ जाए तो ये आपके शरीर के चीतड़े करतेगी और इसको मिनट भर का टाइम भी नहीं लगेगा और तो और दोस्तों ये मचली मगर मच पर भी हमला करने से नहीं टरती है ये मचली 5 फिट लंबी हो सकती है और इनका वजन 70 किलोग्रा जाती जिसका नाम है गूंच कैट फिश ये मचली काफी खतनाग माने जाती है और इस मचली को देविल जाएंट कैट फिश माना जाता है दोस्तों आप इस बात को जानकर हैरान हो जाओगे कि इस मचली को मैन इटर भी कहा जाता है क्योंकि कई बार इस मचली ने इंसानों पर भी हमला किया है और जिस भी इंसान पर इन्हों ने आज तक हमला किया है उनकी शरीर के टुकड़े भी आज तक नहीं मिले है तो दोस्तों आप अंदाजा लगा सकते हो कि ये कैट फिश कितनी भयानक और जानलेवा है ये कैट फिश 6.6 फीट बड़ी हो सकती है और इनका वजन 90 किलो तक होता है ये मचली साउत और साउति स्टेसिया की तेज बहने वाली नदियों में पाई जाती है दोस्तो इस मचली के बारे में आप में से काफी लोगों ने सुना होगा क्योंकि ये दुनिया की काफी जानी मनी और खतनाक मचली है इस मचली का नाव स्टॉन फिश इसलिए है क्योंकि ये दिखने में एक स्टॉन यानि की पथर जैसी होती है इनका सर और मुँँ दूसरे आम मचलीऊं से काफी बड़ा होता है जो इससे दूसरी मचलीऊं से अलग बनाती है इस मचली का पथर जैसा सरीर इससे चुप कर वार करने में काफी मदद करता है ये मचली दुनिया की सबसे जहरीली मचलियों में गिनी जाती है इसका जहर इंसान को एक घंटे में ही मौत की नीन सुला सकता है मगर दोस्तों ये मचली अपना जहर शिकार को मारने के लिए नहीं बलकि अपने बचाओं के लिए इस्तमाल करती है ये मचली इंडियन और पैसिफिक ओसियन में पाई जाती है और अब आप एक ऐसी मचली देखने वाले हो जिससे देखने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे तो ये है पेयारा मचली ये दिखने में काफी डराबनी है जिनकी वज़े से इसको वैंपायर फिश भी कहा जाता है ये मचली काफी ज़्यादा ताकदवर होती है ये अपना पेट छोटी मुटी मचलीओं को खा कर भरती है लेकिन इनके अंदर अपनी जितनी बड़ी मचली को खाने की काबिलियत भी है ये अपने शिकार को अपने आगे वाले इन दो बड़े दांतों से बड़े भयानक तरीके से मारती है और उनके टुकडे टुकडे करकर उने खा जाती है इनके ये दोनों दांत 4-6 इंच लंबे होते हैं और इन ही खतरनाक दांतों की वज़े से इनको वैंपायर फिश भी कहा जाता है ये मचली 3.6 फीट लंबी हो सकती है और इनका वजन करीबन 18-20 किलो तक हो सकता है ये मचली South America के Amazon Basin में पाय जाती है और हाँ दोस्तों ये मचली इंसानों पर हमला नहीं करती है इस बात को सुनकर आप इसे छेड़ने की कोसिस मत करना वरना ये आपके दो टुकडे कर देगी क्योंकि इस मचली को जब तक इंसान छेड़ेना तो ये इसको कुछ भी नहीं कहती है लेकिन अगर छेड़ दोगे तो ये आपको छोड़ेगी भी नहीं दोस्तों ये है दुनिया की सबसे जहरीली मचली जिसकी बारे में आपने शायद कभी नहीं सुना होगा ये मचली अपने आपको एक बॉल के शेप में कनवट कर लेती है और ये जब ऐसा करती है तो इसके सरीर पे हर तरब काटे ही काटे आ जते हैं जब भी इस मचली को आसपास खत्रा महसूस होता है तो फिर ये मचली अपने शरीर को फुला लेती है ताकि इसे कोई भी मार ना सके एक puffer fish में इतना जहर होता है कि ये 30 आदमी को मार सकती है और इसके जहर का अभी तक कोई भी anti-manem मौजूद नहीं है इसलिए दोस्तों ये सबसे जानले बाँ मचली होती है दोस्तों इस वीडियो को बनाने में काफी महनत लगी है आपको एक लाइक करने में सिर्फ एक सेकंड ही लगीगा प्लीज दोस्तों लाइक जरूर कर देना